किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़। आप देख रहे हैं D Farming YouTube चैनल। सरसों की बुआई में सबसे सस्ते खाद के बारे में बात करें तो वैसे तो बुआई के समय किसान भाई अलग-अलग खादों का प्रयोग करते हैं, लेकिन एक ऐसा सस्ता कॉम्बिनेशन मैं बताऊंगा जिसको अपनाने से भी आप सरसों की बुआई कर सकते हैं। इसमें भी मुख्य रूप से कई प्रकार के पोषक तत्वों की पूर्ति आपके खेत में हो जाती है। कम से कम लागत में किसान भाई सरसों की बुवाई कर सकते हैं। इस वीडियो को पूरा देखिए, पसंद आने पर वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। जो किसान हमारे चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस वीडियो को लाइक और अपने किसान साथियों के साथ शेयर भी अवश्य कीजिए। किसान भाइयों, सरसों की बुवाई का काम शुरू हो चुका है। कई क्षेत्रों में तो किसानों ने सरसों की बुवाई भी कर दी है। सरसों की बुवाई में मुख्य रूप से खेत में नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास और सल्फर की आवश्यकता होती है, लेकिन इन चारों तत्वों की पूर्ति के लिए किसान भाई एसएसपी या डीएपी या एमओपी का प्रयोग करते हैं, जिससे पोषक तत्वों की भरमार हो जाती है। खेत में चारों ही तत्वों की पूर्ति हो जाती है, लेकिन इनके प्रयोग से लागत काफ़ी ज़्यादा आ जाती है। ऐसे में किसान भाई कौन से सस्ते कॉम्बिनेशन का प्रयोग करें जिससे पोषक तत्वों की पूर्ति भी हो जाए और खर्चा कम आए। किसान भाइयों, इसके लिए आप एनपीके बारह बत्तीस सोलह के साथ सरसों की बुवाई करें, जिससे आपके खेत में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की पूर्ति हो जाएगी। हम हर साल इसी प्रकार से खादों का प्रयोग करते हैं। बुवाई के समय आप एनपीके बारह बत्तीस सोलह का प्रयोग करें, उसके बाद आप सरसों की बुवाई कर दें। बुवाई के बाद आप सरसों में पानी लगा सकते हैं। सरसों तिलहनी फसल है। सरसों में सल्फर की आवश्यकता शुरुआत से ही होती है। हमने बुआई के समय सल्फर नहीं दिया है, इसलिए जब आप सरसों में दूसरा पानी लगाते हैं, जैसे कि पहला पानी तो आपने बुआई के साथ लगा दिया, दूसरा पानी जब आप लगाते हैं, यूरिया दे रहे हैं, तो यूरिया के साथ जो सल्फर नब्बे प्रतिशत ढाल के रूप में आता है उसका प्रयोग आप पाँच से दस किलोग्राम एक एकड़ में कर सकते हैं, जिससे आपके खेत में सल्फर की पूर्ति हो जाती है। किसान भाइयों, बुआई के समय आपने नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की पूर्ति कर दी और जब आप सरसों में दूसरा पानी लगा रहे हैं उस समय यूरिया के साथ आप सल्फर की पूर्ति भी अपने खेत में कर देंगे। इस तरीके से क्या होता है कि एक तो लागत कम आती है, साथ ही पौधे को अलग-अलग समय पर पोषक तत्व मिलते हैं, जिससे फ़ायदा ये होता है फसल में पोषक तत्वों की कमी नहीं होती है, पौधा अच्छे से ग्रोथ बढ़वार करता है, सरसों में ज़्यादा फुटाव और ज़्यादा शाखाएं निकलती है। इस प्रकार से सरसों की बुवाई में किसान भाई सस्ते कॉम्बिनेशन का प्रयोग कर सकते हैं। इसी के साथ आप सरसों की बुवाई कर सकते हैं, जिससे काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको मिलता है और सरसों की खेती से आप कम लागत में ज़्यादा उत्पादन ले पाते हैं। किसान भाइयों, कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आप सरसों की बुवाई किस प्रकार से करते हैं, कौन से खादों का प्रयोग करते हैं। वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक और अपने किसान भाइयों के पास शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नई वीडियो में। धन्यवाद।